कहा भी है, दुनिया के काम कभी किसी से पूरे न होंगे, अफसोस यही रहेगा एक दिन हम न होंगे। इस अफसोस की स्टेज आने से पहले धर्म रुचि बढ़ा लो। भीतर में संवेग जगाने का यह एक सुंदर सा उपाय है। धर्म आराधना को एकांत आत्मलक्षी होकर करना। एक भी धर्म क्रिया संसारलक्षी या फिर कृपाकांक्षी बनकर नहीं करना। इसके लिए अपनी प्रत्येक धर्म क्रिया को चेक करो और उसके पीछे क्या लक्ष्य है इसकी सूक्ष्मता से जांच करो। स्मरण रहे, आत्मशुद्धि हेतु या कर्म निर्जरा के उद्देश्य से जो धर्म आराधना की जाती है वह आत्मलक्षी है। मेरे जीवन में दुख न आए, बीमारी न आए, घर में क्लेश शांत रहे, मन की इच्छाएं पूरी हो इत्यादि लक्ष्य से धर्म क्रिया करना संसार लक्षी आराधना है। इस स्थिति में संवेग की गुंजाइश नहीं हो सकती। धर्म क्रियाओं को करते हुए ऐसा भाव जागे कि मेरा भव भ्रमण घटे, जन्म मरण मिटे। धर्म साधना करते हुए यही भाव बना रहे कि जितनी देर मैं धर्म स्थान में हूँ उतनी देर के लिए संसार से निवृत्त हूँ। अपने उद्देश्य को बारंबार चेक करते रहना, कहीं ऐसा न हो धर्म क्रिया यंत्रवत होने लगे या समाज में अपना प्रतिष्ठित स्थान जमाने हेतु की जाए या मात्र ड्यूटी निभाने के लिए की जाए। जब तक आत्मलक्षी नहीं बनेंगे धर्म रुचि नहीं जागेगी, और जब तक धर्म रुचि नहीं जागेगी जीने का लेंस कैसे बदलेगा। यदि टॉप प्रायोरिटी में धर्म साधना आ जाए तो फिर धर्म रुचि को चेक करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। धर्म क्रिया करने के पूर्व टेस्ट चेक करें, मैं इस धर्म क्रिया को इस लोक के लिए कर रहा हूँ टेस्ट चेक नंबर टू, मैं इस धर्म क्रिया को परलोक के लिए कर रहा हूँ। टेस्ट चेक नंबर थ्री, मैं इस धर्म क्रिया को निर्जरा के लिए कर रहा हूँ। प्रत्येक धर्म आराधना के पीछे आत्मलक्ष्य जगाना, आत्मविचार का रिमाइंडर देना, तभी हमारे भीतर मुमुक्षा अर्थात मोक्ष जाने की अभिप्सा के संस्कार पक्के होंगे। एक बार मुमुक्षा जाग जाए तो धर्म कभी संसार लक्षी नहीं बन सकता। जन्म जन्म की आदत को तोड़ना है तो बार बार ऐसा आत्मसुझाव दे, मेरी प्रत्येक धर्म आराधना कर्म निर्जरा के लिए हो। भगवान mahaveer कहते हैं, इस लोक की तरह परलोक में मुझे सब कुछ अच्छा मिले, इसके लिए भी धर्म आराधना नहीं करना। वह एक कामना है और जहाँ कामना है वहाँ आत्मलक्ष्य नहीं हो सकता। मान, प्रतिष्ठा और नाम पाने के लिए भी धर्म क्रिया नहीं करना। आगमों में लिखा हुआ है, निज्जरट्ठाए अर्थात मात्र निर्जरा हेतु धर्म करो। विशेष सावधानी रहे, कृपाकांक्षी बनकर धर्म आराधना मत करना। जैसे मुझे किसी देवता का वरदान मिले, सदगुरु की कृपा दृष्टि मुझ पर रहे, भगवान मेरे पर कृपा बरसा दे। प्राय लोग इसी आकांक्षा से धर्म आराधना करते हैं कि बिना कृपा के कुछ होने वाला नहीं है। माना कि इसमें संसार लक्ष्य नहीं है, मान, प्रतिष्ठा, नाम का भी लक्ष्य नहीं है, परंतु कृपा की चाहना भी मुमुक्षा की बाधा है। इसमें भी पर निर्भरता का स्वर है और सूक्ष्म रूप से किसी से कुछ पाने की चाह भी है। ख्याल रहे, कृपा आकांक्षा का विषय नहीं, धर्म का सुपरिणाम है। इसलिए कृपा, आशीर्वाद या वरदान मांगे नहीं जाते। लक्ष्य यदि आत्मशुद्धि का है तो अपने आप आशीर्वाद बरसते हैं। आंख खोलने भर की देर है। सूर्य का प्रकाश स्वयं वरदान बनेगा। आंख बंद करके सारी जिंदगी सूर्य के प्रकाश की मांग कर लो या माला रट लो, वह आशीर्वाद मिलने वाला नहीं है। जैसे आंख खोलना उपाय है, ऐसे ही आत्मलक्षी बन आराधना करना भी उपाय है।
आकांक्षा रखोगे तो अटकोगे, कृपाकांक्षी बनोगे तो आत्मलक्ष्य की तीव्रता से चूकोगे। स्पष्ट हो जाए, धर्म और आकांक्षा का मेल नहीं है। बेमेल करोगे तो धर्म की औषधि लेते हुए भी बीमार पड़ोगे। इसलिए सबसे पहले अपनी मुमुक्षा को आत्मविचार के रिमाइंडर द्वारा तीव्र बनाने का प्रयास करो। आत्मलक्ष्य के प्रति जितना अधिक समर्पण होगा उतनी कृपा स्वयं बरसेगी। कृपा की आकांक्षा पर में अटका देगी तो परम नहीं बन पाएंगे। यदि परम बनना है, चरम शरीरी बनना है, अंतिम लक्ष्य को पाना है तो कृपाकांक्षी बनकर नहीं, बल्कि धर्म क्रिया एकांत लक्षी होकर, आत्मलक्षी होकर कर लेना। इस प्रकार संवेग जगाने के उपायों को सिर्फ जानना नहीं, इसका चिंतन करना, सिर्फ चिंतन ही नहीं करना, इसका अभ्यास भी करना। अभ्यास करने हेतु ऐसे प्रयोग बार-बार करना, इससे आत्मनिरीक्षण होगा और भीतर की जागरूकता भी बढ़ेगी। सबसे पहले अपनी मुमुक्षा को परीक्षा करके देखो। मेरी मुमुक्षा अर्थात मोक्ष जाने की अभिलाषा कैसी है, कितनी डिग्री की है, तभी हम संवेग की धारा में बह पाएंगे। चेक नंबर वन, मुमुक्षा चेक नंबर वन से जांचना है, क्या मेरी मुमुक्षा सर्कस के घोड़े की तरह है? ये घोड़ा गोलाकार गति करता है, घंटों चलता है पर पहुंचता कहीं नहीं। इसे देखने वाले दर्शक भी बहुत है और चलाने वाला रिंग मास्टर भी है। पुरुषार्थ प्रतिदिन का, किंतु प्राप्ति बिल्कुल भी नहीं। मेरी मुमुक्षा की गति गोलाकार अर्थात संसार की तरफ तो नहीं है। जैसे मुमुक्षु ग्रुप में जुड़ने से मेरे सुख दुख के साथी नए मिलेंगे, मुझे भी मुमुक्षु होने का लेबल भी मिलेगा। मुमुक्षु बनूंगा तो कम से कम एक दो महीने में बार-बार साधना करने हेतु घर से बाहर जाने का मुझे अवसर मिलेगा और सर्वथा जिम्मेदारियों से छूटने का मौका भी मिलेगा। स्पष्ट है, ऐसी इच्छा मुमुक्षा शब्दों में नहीं होती। दिखने में है, किंतु संवेग नहीं बन सकती। याद रखना, मोक्ष का मार्ग भीतर है, बहुत सीधा है। संसार के रास्ते गोल गोल है, वहाँ कभी मंजिल नहीं मिल सकती। चेक नंबर टू, कहीं मेरी मुमुक्षा बारात के घोड़े की तरह तो नहीं है? बारात का घोड़ा सजा धजा होता है, जिस पर दुल्हा बैठता है। ये घोड़ा तभी चलता है जब कोई सामने नाचे, बैंड बजाए। ये वह भी धीरे धीरे कदमों से चलता है और थोड़ी थोड़ी दूरी पर रुक जाता है। किसी का फोन आने पर, प्रेरणा देने पर यदि भाव जागते हो और यह भी दो पांच कदम चलकर फिर भाव रुक जाते हो। किसी के कहने से धर्म स्थान में आ गए, फिर कुछ दिन रुक गए या आलस में खो गए, पश्चात प्रेरणा का धक्का लगा तो फिर जाग गए। ऐसी मुमुक्षा भी संवेग का अधिकारी नहीं बन सकती। चेक नंबर थ्री, इससे अपने को जांचना है, कहीं मेरी मुमुक्षा सवारी के घोड़े की तरह तो नहीं। सवारी के घोड़े पर सवार बैठा है और वह घोड़ा सरपट दौड़ता है, किंतु उसकी लगाम सवार के हाथ में होती है। यदि लगाम किसी के नियंत्रण में न हो तो ये घोड़ा भटक भी सकता है और सवार को पटक भी सकता है। इस घोड़े को सुमार्ग पर चलाने हेतु कभी-कभी सवार को चाबुक का भी इस्तेमाल करना पड़ता है, तब वह घोड़ा सन्मार्ग पर सीधे ढंग से चल पड़ता है। मोक्ष मार्ग पर चलना है, किंतु लगाम पकड़ने वाला कोई चाहिए। यदि उसकी साधना की लगाम किसी गुरु के हाथ में न हो तो वह सरपट नहीं दौड़ता, मार्गदर्शन चाहिए। तथापि कभी भटक गए तो गुरु के द्वारा उपदेश के चाबुक की भी अपेक्षा रहती है। ऐसी मुमुक्षा यदि संसार लक्षी या कृपाकांक्षी नहीं है तो संवेग की अधिकारी बन सकती है। चेक नंबर फोर, क्या मेरी मुमुक्षा रेस के घोड़े की तरह है?
रेस का घोड़ा लक्ष्य की ओर तेज दौड़ता है, तीव्रता से दौड़ता है। न लगाम, न चाबुक, न कोई आगे नाचने वाला, न बैंड बाजा, मात्र और मात्र लक्ष्य पर नजर रहती है। इसी तरह जो मुमुक्षु आत्मलक्षी होगा और निर्जरा का भाव सतत रखेगा तो उसके भीतर अहोभाव अवश्य जागेगा। प्रत्युत वह संवेग का अधिकारी बनकर निश्चित रूप से सम्यक दर्शन को प्रगटाएगा। संसारलक्षी और कृपाकांक्षी धर्म क्रियाओं को आज से ही यू टर्न देकर आत्मलक्षी बनाओ।